कल हमने सीक्वेंस की क्लास वन की थी और क्लास वन में हमने कुछ टॉपिक पढ़ा था, तो वो टॉपिक आप देखिएगा। आज की क्लास है क्लास 2, तो कोई भी नया स्टूडेंट अगर होगा तो उसको क्लास वन देखनी पड़ेगी, पर फिर भी समझ में आ जाएगा वैसे आज का। हाँ जी, समझ में आ सकता है। तो जी सीक्वेंस की क्लास 2 में ध्यान से देखिए क्या पढ़ना था। कल मैंने क्या बताया था, जब भी हम बाउंडेड सीक्वेंस की बात करेंगे तो तुम्हारे मन में क्या ख्याल आएगा बताना जरा। क्या बोला था मैंने, क्या ख्याल आएगा बोलो? कि mod a n is less than और equal to k for all n belongs to natural number, और के क्या होगा, एक पॉजिटिव रियल नंबर। याद है आपको ये बात?
Yes sir.
अच्छा जी, कल हमने बात की थी कन्वर्जेंट सीक्वेंस की, कन्वर्जेंट सीक्वेंस, राइट। तो कोई भी सीक्वेंस ए एन अगर ए पे कन्वर्ज करेगा तो तुम्हारे मन में क्या ख्याल आना चाहिए? एकदम से तुम्हारे मन में ये आना चाहिए कि sir mod a n minus a epsilon से छोटा है for all the terms greater than equal to n naught. ये बात एकदम से दिमाग में आनी चाहिए। And what is epsilon? It is the smallest positive real number. तो जब भी मैं बात करूं कन्वर्जेंट सीक्वेंस की तो ये बात दिमाग में आनी चाहिए, बाउंडेड सीक्वेंस तो ये दिमाग में आना चाहिए। अरे ठीक है,
Yes sir.
हम्म, अब दोबारा देखो नेक्स्ट पेज पे आप लोग सारे बच्चे। अगर मैं बोलूं आपको कभी भी इस तरीके से कि सीक्वेंस ए एन ए पे कन्वर्ज कर रहा है और सीक्वेंस बी एन बी पे कन्वर्ज कर रहा है, तो दो सीक्वेंस हो गए, तो आपके मन में क्या ख्याल आना चाहिए? ध्यान से समझिएगा प्लीज इस बात को कि sir mod a n minus a epsilon से छोटा है for all the terms greater than equal to n one. बताओ एन नॉट की जगह क्या है यहां पर?
N one.
N one. अब दोबारा देखो एन नॉट आएगा भी, जब तक एन नॉट नहीं आएगा बात नहीं बनेगी आपकी। और अगर बी एन बी पे कन्वर्ज कर रहा है तो क्या दिमाग में आना चाहिए कि mod b n minus b epsilon से छोटा है for all n greater than equal to n two.
Yes sir.
अब ध्यान से सुनो मेरी बात, न्यूमेरिकल बोल रहा हूं मैं कुछ। मैंने यहां पर कहा कि सीक्वेंस की सारी टर्म्स 5 से बड़ी बराबर, और मैंने यहां पर कहा सीक्वेंस की सारी टर्म 10 से बड़ी बराबर। तो 5 से बड़ी सभी टर्म्स में लेस देन एप्सिलॉन है और 10 से बड़ी सभी टर्म्स में भी ये लेस देन एप्सिलॉन है। तो दोनों किस नेचुरल नंबर के लिए ट्रू होंगे? दोनों के दोनों।
Five.
अच्छा जी, सब पढ़ाया लिखाया बेकार कर दिया छोरी।
Ten.
हाँ, अरे एक बात बता, टर्म जितनी बड़ी डिफरेंस उतना छोटा ना यार,
Yes sir.
क्योंकि डिफरेंस एब्सोल्यूट होता है। तो अगर पांचवी टर्म पे लेस देन एप्सिलॉन आ रहा है तो छठी, सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं तो आएगा ही आएगा ना। नहीं समझ में आया? और अगर दसवीं टर्म पे आ रहा है तो दस, ग्यारह, बारह पे आएगा, तो दोनों के इंटरसेक्शन में मतलब कौन सी वाली टर्म्स आएंगी? सो एन नॉट जो होता है which is maximum of N one N two, तो बताओ एन नॉट क्या होगा इन दोनों में से? नहीं पता क्या हो गया।
Sir ten.
ऑफ कोर्स यार, कल भी तो बात हुई थी, एक, एक दूसरी टर्म पे आ रहा था, एक तीसरी पे, एक चौथी पे, पर एन नॉट को मैंने मैक्सिमम लिया था कि नहीं लिया था बताओ?
Oh yes. Yes sir.
तो अगर एन नॉट मैक्सिमम होगा तो A N minus A less than epsilon होगा उन सब टर्म्स के लिए जो बड़ी बराबर एन नॉट के लिए है, और बी एन माइनस बी भी लेस देन एप्सिलॉन होगा उन सभी टर्म्स के लिए जो किससे बड़ी बराबर हैं।
And not.
हाँ, हमें लास्ट में एन नॉट लाना होता है, और एन नॉट हमेशा कैसा होगा उसका नेचर मैक्सिमम क्यों होगा ये बात पता है ना सबको? हाँ जी, पता है क्यों होगा मैक्सिमम? अरे टर्म जितनी बड़ी डिफरेंस उतना ही। हाँ, अगर वो पांचवी टर्म पे लेस देन एप्सिलॉन आ रहा है तो दसवीं पे तो आएगा ही ना, तो दोनों किस पे आएंगे?
छोटा।
टेंथ टर्म पे या इलेवेंथ पे या फिफ्टियथ पे या हंड्रेड पे, जो भी दोनों में से मैक्सिमम होगा उस पे दोनों आएंगे ट्रू। तो हमें दोनों सीक्वेंस किसके लिए ट्रू होता है पता लगाना होता है। अगर वो फिफ्थ टर्म पे लेस देन एप्सिलॉन आ रहा है और ये टेंथ पे आ रहा है तो वो भी टेंथ पे आएगा कि नहीं आएगा बताओ? आएगा।
सर आएगा।
Thank you very much. क्यों टेन आया समझ में आया आपको?
यस सर, क्योंकि मैक्सिमम देते हैं।
हाँ, मैक्सिमम लेते हैं। ओके ठीक, कल की बात पे था मैं अभी तक। इतना पता है सबको? कन्वर्जेंस सीक्वेंस की डेफिनेशन आती है ना सबको? बोलो बच्चों। तो आज मैं आपको मेरे बच्चों, आज आप एक चीज सीखेंगे मेरे साथ कि थ्योरम्स कैसे प्रूव की जाती है, और आज के बाद से आप हर थ्योरम को खुद से प्रूव करना स्टार्ट कर सकते हो। सिर्फ आज की क्लास करने के बाद आप सभी थ्योरम को लिखना सीख जाओगे और कैसे प्रूव करना होता है वो भी सीख जाओगे। लेकिन आज की क्लास इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब भी थ्योरम आएगी तो आपको रटने की जरूरत नहीं है, आज आपको समझ आ जाएगी कि कैसे कन्वर्ज और डाइवर्ज होता है।
अरे क्लियर है? हम्म
Yes sir.
ठीक है जी। तो जो भी नए बच्चे भी हैं वो भी सब आज पार्टिसिपेट करेंगे मेरे साथ। मैं कोई लगभग नौ से दस थ्योरम कराऊँगा आपको और आपको आ जाएगा सब समझ में। और ये थ्योरम इसीलिए लेके चल रहा हूँ ताकि आपको करना समझ में आ जाए। पहले ध्यान से बोर्ड पे देखिएगा, फिर उतारिएगा, उतारने का समय मिलेगा। आ जाइए, तो हेडिंग लिख दीजिए, हेडिंग लिख दीजिए कि algebra of sequences, algebra of sequence, ये हेडिंग डाल दीजिए बस आप कॉपी पे, और आगे आप मेरे साथ देखिए। अलजेब्रा ऑफ सीक्वेंस स्टार्ट करा रहा हूं। ये क्यों स्टार्ट करा रहा हूं? ताकि आपको थ्योरम लिखनी आ जाए मेरे बच्चों। मुझे कोई जल्दी नहीं है, आराम आराम से कराऊंगा, बस मेरे साथ रहिएगा आप लोग। थ्योरम वन, थ्योरम वन को बोलते हैं scalar multiple theorem. Scalar multiple theorem क्या होती है? ध्यान से, पेन when सब छोड़ दीजिए प्लीज, it's a request. अगर सीक्वेंस ए एन ए पे कन्वर्ज कर रहा है तो प्रूव करो कि sequence lambda A N lambda A पे कन्वर्ज करेगा, where lambda is some scalar, कोई स्केलर कांस्टेंट है कोई। Lambda can be one, can be zero, can be minus one, can be anything, can be ten, can be twenty, ठीक है। अगर ए एन ए पे करेगा तो two A N two A पे करेगा, ए एन ए पे कन्वर्ज करेगा तो ten A N ten A पे करेगा ऑफ कोर्स। तो लैम्डा वो स्केलर है बेटा। ये स्टेटमेंट है, प्रूफ देखिए बोर्ड पे मेरे साथ लिखेगा कोई कुछ भी नहीं। सोचो आप ऑफलाइन क्लास में बैठे हो, बताओ मेरे बच्चों शो क्या करना है मुझे, मुझे जो शो करना है लिखो यहां पर कि sir lambda A N converge करेगा कहां पर, यही शो करना है बेटा।
Yes sir.
हाँ, आपको हमेशा हमेशा let epsilon positive be given. Epsilon एक स्मॉलेस्ट पॉजिटिव रियल नंबर है, वो आपको गिवन होता है, ये हमेशा अज्यूम करके चलना है, ये हमेशा लेना है आपको, कभी भी कोई प्रूफ आए, राइट। अब इस स्टेटमेंट का प्रूफ जो शो करना है उसकी definition, sequence A N lambda A पे कन्वर्ज करेगा कब? When there exist a natural number n naught such that इन दोनों का difference mod lambda A N minus lambda A किससे छोटा दिखाना है?
Epsilon.
For all the terms greater than equal to what?
N naught.
हम्म, ये शो करना है आपको, ठीक। अब इसमें भी क्या शो करना है बेटा हर्षिता, कोमल, ध्यान से समझ, इन दोनों का जो डिफरेंस है वो किससे छोटा होना चाहिए?
Epsilon
Epsilon.
Epsilon से, correct.
yes sir.
For what value of N naught, हम एन नॉट की वैल्यू क्या लें कि इन दोनों का डिफरेंस किससे छोटा आ जाए?
Epsilon
Epsilon से।
ये बताना होता है हमारे को कि वो कौन सा नेचुरल नंबर है या वो कौन सी टर्म है जिसपे इन दोनों का डिफरेंस किससे छोटा आएगा, ये एम है।
epsilon से।
अब जो शो करते हैं ना मेरी बिटिया, उसी को कंसिडर करके चलते हैं। तो ये देखो ध्यान से सारे बच्चे, मेरे बच्चे, कंसिडर क्या शो करना है, जो शो करते हैं उसी को कंसिडर करते हैं। क्या कंसिडर करूं? Mod lambda A N minus lambda A, correct है?
यस
हर तो बता बेटा एक बार हर्षिता या कोमल, मुझे क्या गिवन है इस थ्योरम में?
Yes sir.
सीक्वेंस ए एन किस पे कन्वर्ज करता है?
ए पे।
ए पे।
ये जैसी दिमाग में बात आएगी, दिमाग में क्या, क्या आना चाहिए? दिमाग में क्या ए एन ए पे कन्वर्ज करता है, आपको क्या दिमाग में आना चाहिए?
सर, अ, उसकी वैल्यू
ए एन ए पे कन्वर्ज करता है, क्या दिमाग में आना चाहिए?
A N minus A.
Minus A is less than epsilon.
ये आना चाहिए ना दिमाग में।
Less. Yes yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
तो आपके पास ये वाला एक्सप्रेशन आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए बताओ?
Yes sir.
Yes sir.
मेरे बच्चे ये बात हमेशा दिमाग में रखना। अभी तो पहली थ्योरम है, कोई थोड़ी सी दिक्कत होगी, दूसरी में थोड़ी और कम होगी, चौथे पांचवी थ्योरम में उड़ते चलोगे तुम। बस ध्यान से देखो, इस एक्सप्रेशन को इस तरीके से लिखो कि ए एन माइनस ए आ जाए। क्या आ जाए?
A N minus A
A N minus A.
क्योंकि आपको पता है ना ए एन किस पे कन्वर्ज करता है,
A पे।
ए पे।
तो इसका मतलब क्या होता है?
Mod A N
Mod, mod A N minus A less than epsilon,
वो लेस
less than epsilon yes sir.
Yes sir.
Correct है बेटा?
ये गिवन।
हाँ। तो क्या तुम इस एक्सप्रेशन को ए एन माइनस ए की फॉर्म में लिख सकती हो बेटा?
Yes sir,
कैसे?
Lambda common आ जाएगा।
lambda common ले लेंगे।
लैम्डा कॉमन आ गया, mod lambda A N minus A यहां आ गया, करेक्ट है बेटा?
Yes sir.
Yes sir.
अब जो मैं बात बताऊंगा वो टीचर को बतानी नहीं है, वो लाल पेन से बताऊंगा, वो अपने दिमाग में रखनी है बात, वो टीचर को नहीं बतानी।
ठीक है सर।
अब तुझे पता है कि ए एन ए पे कन्वर्ज करता है तो ये लेस देन होगा किससे?
एप्सिलॉन सर।
Epsilon.
अरे करेक्ट है।
हाँ जी।
Yes sir. A N minus A मतलब मॉड ए एन माइनस।
तो तू मुझे बता बेटा, मैं इस एप्सिलॉन की जगह ऐसा क्या रखूं कि लैम्डा गायब हो जाए यहां से?
One by lambda.
अगर ए एन किस पे कन्वर्ज कर रहा है?
ए पे।
A पे।
इन दोनों का डिफरेंस किससे छोटा है?
Epsilon.
तो मैं अगर एप्सिलॉन की जगह एप्सिलॉन बाय मॉड लैम्डा कर दूँ तो उसकी सेहत पे कोई फर्क पड़ेगा?
No sir.
What is epsilon?
Smallest positive
Smallest positive number.
उसको डिवाइड करूँगा तो क्या वो बड़ा हो जाएगा?
नहीं।
No sir.
It will remain smallest.
Yes.
Yes sir.
तो क्या ये दोनों कट जाएँगे और ये एक्सप्रेशन किससे छोटा हो जाएगा?
एप्सिलॉन से।
Epsilon.
क्या यही प्रूव करना था मेरी बिटिया?
हाँ जी।
Yes sir.
लेकिन ये लाल पेन वाली बात टीचर को बतानी नहीं है,
Okay.
ये आपको समझा रहा हूँ मैं। हमेशा जो शो करते हैं उसको कंसिडर कर लेते हैं और उसको इस तरह से सॉल्व करते हैं कि जो गिवन है वो फॉर्म आ जाए
हम्म। हाँ जी सर।
और वो लेस देन एप्सिलॉन होता है।
हम्म।
तो एप्सिलॉन की वैल्यू आपके हाथ में, आपको क्या रखनी है क्योंकि गिवन है वो तो।
Yes sir.
तो आपने अपनी मर्जी से एप्सिलॉन बाय मॉड लैम्डा लिखा और कट गया। करेक्ट है ये बात?
Yes sir.
Okay, अब मैं प्रूफ करा रहा हूँ और ये, ये वाली बात मिटा रहा हूँ यहाँ से। इसको मान लिया इक्वेशन वन। अब आपको क्या गिवन है? We are given, given कि सीक्वेंस ए एन कहाँ कन्वर्ज कर रहा है? ए पे, है ना बेटा? If and only if, if and only if for each epsilon, बता मेरी बेटा एप्सिलॉन की जगह क्या लिखूं?
Epsilon by mod lambda.
Yes, there exist not एक नेचुरल नंबर है such that mod minus a किससे छोटा होगा?
Yes. Epsilon.
By lambda.
Mod lambda. ये कितनी टर्म्स के लिए? उन सब टर्म्स के लिए जो किससे बड़ी बराबर?
N naught.
N.
So therefore equation one gives, equation one क्या कहती है कि mod lambda a n minus lambda a is equal to mod lambda mod a n minus a and from two, ये इक्वेशन टू है आपकी, तो इक्वेशन टू से क्या आएगा बताओ? Less than mod lambda epsilon times mod lambda आएगा क्या?
Yes sir.
Yes sir.
ये कट जाएगा। ये कितनी स्टेटमेंट्स के लिए? For all n greater than equal to what?
N naught.
तो क्या आया मेरे बेटा नेक्स्ट पेज पे? So therefore mod lambda a n minus lambda a किससे छोटा हो गया? एप्सिलॉन से, उन सब टर्म्स के लिए जो किससे बड़े बराबर। तो इसका मतलब lambda a n converges to what?
Lambda
Lambda.
Thank you very much.
Okay.
ये पहला प्रूफ था, बहुत आसान था, कोई बात नहीं, लिखने का तरीका होता है एक, वो तरीका सिखा रहा हूं, उतारे सारे बच्चे, लिखोगे, लिख लिख के उतारना है, अभी तुम चैंपियन हो जाओगे, दो मिनट में रुक जाओ, या, या स्क्रीन शेयर कर दूं, मैं कराऊं आगे, जैसा बोलो।
सर एक मिनट पिक्चर ले लेता हूँ।
हाँ पिक्चर ले लो, ये भी ठीक है, पिक्चर ले ले बेटा तू भी, थोड़ा ज़्यादा करा पाऊंगा, घर जाके एक बार लिख लेना ढंग से।
ठीक है। हाँ जी, रिकॉर्डिंग से देख।
वैसे तो पीपीटी मिल जाएगी तुम्हें,
हाँ, वो रिकॉर्डिंग में मिल जाएगी।
नहीं वैसे ही मिल जाएगी, पीपीटी भी शेयर कर देते हैं हम लोग।
सर हो गया नेक्स्ट पेज।
अच्छा बेटा हो गया, ओके।
यस।
हम्म
हम्म, ये लास्ट का पार्ट था ना इसका,
हम्म।
हो गया।
तो ये थ्योरम वन हो गई आपकी, करेक्ट है बच्चों, यहाँ तक क्लियर हो गया सबको?
Yes sir.
तो देखो चलो नेक्स्ट थ्योरम, थ्योरम टू, मेरे साथ साथ तुम्हें मजा आ जाएगा। स्क्वायर थ्योरम, पहले आसान आसान थ्योरम करा रहा हूं मेरे बेटा। स्क्वायर थ्योरम लिखना आ जाएगा इससे। क्या कहती है, इफ अगर सीक्वेंस ए एन ए पे कन्वर्ज करेगा तो ए एन का स्क्वायर किस पे कन्वर्ज करेगा?
A square.
अरे स्क्वायर थ्योरम इसी को तो बोलेंगे,
हाँ जी।
Yes sir.
ठीक।
हम्म।
चलिए जी प्रूफ, मेरे को हेल्प करिएगा थोड़ा सा, याद आ जाए तो अच्छी बात है। प्रूफ क्या शो करना है अपने को मेरे बेटा, क्या शो करना है कि A N square converges to where,
A square.
A square
और हमेशा क्या लेंगे, let
Epsilon be greater
positive be
greater than zero B.
greater than zero.
Given होगा हमेशा, और जो शो करना है उसकी डेफिनेशन।
Zero.
तो convergence A N square A square पे कब कन्वर्ज करेगा, when there exist a natural number n naught such that mod
A n square minus a
Minus A square epsilon.
is less than for all the terms greater than equal to what?
epsilon
N.
N naught.
ये शो करना है। इसमें भी क्या शो करना है सच बताओ,
A N square.
ये शो करना है ना इसमें भी कि ये एक्सप्रेशन
हाँ जी।
Yes.
किससे छोटा आना चाहिए,
Epsilon.
Epsilon से।
तो क्या कंसिडर करूं, बोल बेटा, कंसिडर क्या करूं? Mod
A N square minus
A N square minus
जो शो करते हैं उसी को कंसिडर करते हैं ना बेटा।
हाँ जी।
Yes sir.
अब इसको इस तरीके से लिखो कि गिवन वाली स्टेटमेंट आ जाए। बताओ गिवन क्या है? ए एन किस पे कन्वर्ज करता है?
ए पे।
तो तुम्हारे दिमाग में क्या आएगा?
A पे। A N mod A N minus A is
A N minus A. तो क्या तू इसको ए एन माइनस ए की फॉर्म में लिख सकती है स्टेटमेंट को बेटा?
यस।
अरे हाँ, कैसे?
A square minus
Sir A square minus B square के फॉर्म में।
हाँ बेटा, ए एन माइनस ए और A N
Plus A.
Plus A.
Correct है कि नहीं बता?
हाँ जी sir.
Yes sir.
अब ट्रायंगल इनइक्वालिटी, ध्यान से रुक जाओ एक मिनट। क्या सब बच्चों ने ये चीज पढ़ी हुई है? ये चीज पढ़ी हुई है सब बच्चों ने कि मॉड ए प्लस बी हमेशा छोटा बराबर होता है मॉड ए प्लस, अरे बोलो, इसको ट्रायंगल इनइक्वालिटी बोलते हैं।
Yes sir.
नहीं पढ़ी तो मैंने आप बता दी,
Okay.
कोई बात नहीं। पता है ये बात?
Yes sir.
Yes sir.
ये कौन से वाले एक्सप्रेशन पे लग सकती है यहां पर?
A N plus A वाले।
A N plus A A पे लग सकता।
करेक्ट, करेक्ट मेरे बेटा। बनाते हैं, चलो इसको, इसको छेड़ते नहीं है, लेस देन इक्वल टू का साइन लगा देते हैं। ए एन माइनस ए को ऐसे रखते हैं, ब्रैकेट में mod A N plus mod A आना चाहिए कि नहीं बताइए?
Yes sir.
Yes sir.
अब सारे सुनो मेरी बात, पेन छोड़ देना बिल्कुल, लाल पेन वाली बात जो टीचर को नहीं बतानी है।
Okay.
आपको एम क्या करना है, इसकी जगह पे कांस्टेंट लेके आना है। क्या लेके आना है?
Constant.
ताकि क्या हो जाए आपका answer, A N minus A epsilon से छोटा है तो एप्सिलॉन बाय किससे छोटा है,
Constant
और कांस्टेंट से कांस्टेंट कट के क्या बचेगा आपके पास?
A N epsilon ही बचेगा।
Epsilon.
अरे करेक्ट है।
Yes sir.
ये क्यों आएगा less than epsilon by constant, पता है ना आपको ये बात? क्योंकि ए एन कहां कन्वर्ज करता है, तो ये बात तो हमें पता है।
ए पे। हम्म।
अरे बच्चों बोलो ना।
यस।
Yes sir.
तो अब इसकी जगह कांस्टेंट लेके आना है, ये हमारा एम है।
ओके।
लेके आऊं?
यस।
ले आता हूं, देखो तुम्हारी आंखों के सामने अभी। ए एन किस पे कन्वर्ज कर रहा है?
ए पे।
ए पे।
ए पे।
ये थ्योरम मैंने प्रूव अभी कराई नहीं है, कराऊंगा। एवरी लिख लो कर, क्योंकि मैं पहले थ्योरम लिखना सिखा रहा हूं आपको। Every convergent sequence is bounded.
कोई भी सीक्वेंस कन्वर्ज करेगा तो वो क्या जरूर होगा?
बाउंडेड होगा।
बाउंडेड।
ऑफ कोर्स बेटा, कोई भी सीक्वेंस टू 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 कहां कन्वर्ज कर रहा है?
हम्म। टू में।
टू पे, तो बाउंडेड है ना वो।
टू पे।
यस।
यस।
अच्छा, one by two, one by three, one by four, one by five, one by six कहां कन्वर्ज कर रहा है?
वन।
वन पे।
One by two, one by three, one by four, One by five, one by six, one by seven कहां कन्वर्ज कर रहा है?
one.
वन बाय इन्फिनिटी।
टू पे।
अरे गधो,
इन्फिनिटी।
अरे भगवान, भगवान उठा ले तुम्हें बस, तुम जहां रजाई में बैठे ना वहीं से उठा ले तुम्हें।
जीरो पे सर।
धन्यवाद।
अच्छा।
तो देखो जीरो पे कन्वर्ज कर रहा है तो ये बाउंडेड भी होगा ना। This sequence is bounded above by half and below by zero, yes.
Yes.
Yes sir.
तो याद रखो every convergent sequence is
bounded.
Bounded.
Theorem का प्रूफ करेंगे हम लोग थोड़ी देर में अभी। तो बताओ जैसी बाउंडेड दिमाग में आए वर्ड, तो मैंने क्या बोला था, क्या आना चाहिए आपके दिमाग में?
Bounded below, bounded above.
There exist k belongs to positive real number such that mod an is less than equal to k for all n belongs to what?
Natural Number.
Natural number.
नलायकों, मेरे साथ मत चलना तुम कभी जिंदगी में। कल ही बताया था मैंने तुम्हें, और आज आप पहली क्लास में आती क्या बोला था देखो आपको,
बाउंडेड सीक्वेंस है।
Yes.
हाँ जी सर। लेस।
जैसी दिमाग में वर्ड बाउंडेड आएगा ये पिक्चर आनी चाहिए ना,
यस।
Yes, so
जैसी कन्वर्जेंट आएगा ये आनी चाहिए।
ये आनी चाहिए। हम्म।
okay.
ओके आ गया। तो देखो तुम्हें चमत्कार दिखाता हूं। तुम यहां पर कांस्टेंट लाना चाहते थे ना, तो मॉड एन बाउंडेड हो गया किससे?
हम्म। के प्लस ए।
तो बताओ यहां पर क्या लेके आऊं कि एप्सिलॉन आ जाए आपके पास?
Epsilon by k plus mod कर दिया।
क्या बचा?
एप्सिलॉन।
यही चाहिए था क्या?
हाँ जी।
और लेस देन का साइन भी आया कि नहीं आया बताओ?
हाँ जी सर।
Yes.
अरे प्रूफ हुआ नहीं है, ये लाल पेन वाली बात टीचर को बतानी नहीं है, समझा रहा हूं।
लेकिन ठीक है। बता दी आपने।
Yes.
मैंने क्या कहा था, इसकी जगह क्या लेके आना है आपको?
एप्सिलॉन नहीं।
इसकी जगह क्या? कांस्टेंट।
कांस्टेंट।
क्या मॉड एन सीक्वेंस था, मैंने उसको बाउंडेड दिखा के इसकी जगह क्या ले आया, और मॉड ए तो था ही, तो ये कांस्टेंट हो गया।
हाँ जी। हाँ। हम्म।
अब ए एन तो ए पे कन्वर्ज कर रहा है, तो लेस देन एप्सिलॉन होगा, तो less than epsilon upon k plus mod a भी तो हो सकता है।
हम्म। यस। हाँ जी।
Yes,
Yes sir.
अरे बोलो।
Yes sir.
Yes sir.
तो लाल पेन वाली बात टीचर को मत बता देना, मैं आपको समझा रहा हूं,
Hmm.
Yes sir.
ठीक, मत बताना टीचर को। इसको इक्वेशन वन मार्क कर रहा हूं मैं, और अगले पेज पे देखो आप, ये हो गया।
Okay. Hmm.
अब ऑल्सो सीक्वेंस ए एन भी ए पे कन्वर्ज कर रहा है, तो उसकी डेफिनेशन लिख देते हैं, if and only if for each, क्या लिखूं एप्सिलॉन की जगह पे?
A plus mod A.
Yes बेटा, आपको समझ में आ गया। मुझे पहले से ही पता होता है कि क्या लेना होगा, मुझे रटना नहीं पड़ता।
Hmm.
Let this be two and this be three. Therefore equation one gives, equation one क्या कहती थी कि mod
Yes
is less than equal to, अरे यही कहती थी क्या?
Yes sir.
Yes.
From one, from to क्या रखूं? फ्रॉम टू, अरे क्या आ जाएगा ना यहां पर,
Plus mod.
Yes.
Yes sir.
From to आ गया ये, फ्रॉम टू। अब फ्रॉम थ्री क्या रखूं?
तो A N minus A की जगह epsilon upon k plus mod.
Epsilon upon में k plus mod a.
Very good मेरे बेटा, क्या समझ में आ रहा है?
Yes sir.
Yes.
Cut गया ये, क्या बचा मेरे बेटा? Less than,
Epsilon.
Epsilon.
Hence proof.
रुक जा बेटा, इसको इक्वल टू लिखेंगे यहाँ।
Okay.
अब नेक्स्ट पेज पे जाना पड़ेगा। So therefore mod a n square minus a square epsilon से छोटा है for all n greater than equal to what?
N naught.
तो ए एन स्क्वायर कहां कन्वर्ज कर रहा है? जल्दीबाजी कोई नहीं है, आपको एक गलती समझ में नहीं आ रही यहां पर। ये कितने नेचुरल नंबर्स के लिए ट्रू है?
Infinite.
Infinite.
सभी नेचुरल नंबर्स के लिए ना।
हाँ.
Yes.
और ये कौन से वालों के लिए ट्रू है?
सिर्फ एन नॉट के लिए.
जो किससे बड़े हैं?
N naught.
N naught.
तो ये दोनों किसके लिए ट्रू होंगे?
N naught.
N naught.
Not.
Thank you very much, you allowed me to write n naught here,
Hmm.
क्योंकि बाउंडेड वाली डेफिनेशन ट्रू थी सभी नेचुरल नंबर्स के लिए one two three four n naught and so on, और कन्वर्जन वाली डेफिनेशन ट्रू थी n naught n naught plus one and so on.
Yes. Yes.
तो दोनों स्टेटमेंट ट्रू हैं एन नॉट प्लस वन के लिए ना।
हाँ जी सर.
नहीं समझ में आई बात हर्ष हर्षिता?
Sir आ गई आ गई।
आ गई। सारे गायब हो गए ऑनलाइन वाले तो। ये बड़ा विडंबना है। चलो फोटो खींच लो।
Next page.
Next page ठीक है?
हाँ जी।
Yes sir, next page.
मुश्किल नहीं है बेटा, आपको बस एक बार तरीका पता चलना चाहिए, आप अपने आप आंसर लाओगे। देखो अगली थ्योरम अपने आप ही कर लोगे आप, देखना अभी करके दिखाओगे आप।
हम्म।
कोमल देख, तेरे को एक चीज दिखाता हूं मैं, अपनी दूसरी स्लाइड पे चला गया मैं। जब भी ऐसे कोमल दो सीक्वेंस आ जाएं, ए एन ए पे कन्वर्ज करता है, बी एन बी पे, जब भी दो सीक्वेंस आ जाए तो कभी भी एन नॉट नहीं लेते, क्या लेते हैं? N greater than equal to N one और N greater than equal to, और एन नॉट को बाद में क्या ले लेते हैं?
N two. मैक्सिमम ले लेते हैं।
मैक्सिमम ले लेते हैं, पक्का ना?
Maximum.
Yes sir.
Yes sir.
हाँ, बस ये बात। और तीन आएंगे तब भी ऐसे ही करेंगे, तो एन not maximum हो जाएगा एन वन, एन टू और एन थ्री से।
N three.
हाँ, अगर तीन सीक्वेंस आ जाएंगे तो
ओके।
ओके। और every convergent sequence is bounded, ये बात तो पता चली गई मेरे बच्चों तुम्हें। अब आ जाओ, अब तुम्हें मजा आने लगेगा। Sum theorem, next theorem, next page पे ही शुरू करता हूँ, पूरी एक ही पे आ जाएगी शायद, थोड़ा बड़ा बड़ा भी तो लिखता हूँ मैं। सम थ्योरम क्या कहती है मेरे बेटा? अगर थ्योरम क्या कहती है, अगर सीक्वेंस ए एन ए पे कन्वर्ज कर रहा है, सीक्वेंस बी एन बी पे कन्वर्ज कर रहा है, तो A N plus B N कहाँ करेगा?
A plus B पे।
A plus B.
पक्का ना?
हाँ जी सर।
ये प्रूव करना है अपने को, तो इसको ये मत सोचो कि कोई मुश्किल प्रूफ है, आपको लिखना सीख रहे हो आप सिर्फ मेरे साथ अभी।
ओके।
This is not going to come in the exam. चलिए लिखते हैं मेरे बेटा प्रूफ क्या शो कर रहे हैं सबसे पहले बता मेरे बेटा। A N
A N plus B N.
कहां कन्वर्ज करेगा?
A plus B.
अच्छा, और हमेशा let epsilon positive be
Given.
Given, और जो शो करते हैं उसकी डेफिनेशन बता जल्दी से। There exist N not एक नेचुरल नंबर है सच that in दोनों का difference A N plus B N minus A plus B किससे छोटा होगा? For all the terms greater than equal to
Sine N naught.
N naught.
Yes बेटा, इसमें से क्या कंसिडर करूं मेरे बच्ची बता, कंसिडर क्या करूं?
A N Plus b n mod n plus b n
Mod a n plus
Mod a n plus b n, right, minus a plus b.
a plus हाँ जी। B
इसको किस तरीके से लिखना जरूरी है? ए एन माइनस ए और
A b n minus b
ये एक्सप्रेशन सर इस तरीके से लिखो कि ए एन माइनस ए आ जाए और बी एन माइनस, क्योंकि ये नहीं आएगा तो इनका इस्तेमाल कैसे करोगे जो गिवन है।
B आ जाए। हम्म। Yes sir.
Yes sir.
तो लिखो, कैसे लिखो बताओ जल्दी से। मॉड ब्रैकेट खोल लूं ना,
Yes.
Yes sir.
Okay, इनको अलग अलग करो, कौन सी इनइक्वालिटी से करोगे?
Triangle inequality.
Yes, mod a plus b किससे छोटा बराबर होता है?
Mod a plus mod b.
अरे अभी तो बताया था यूजिंग ट्रायंगल इनइक्वालिटी,
हम्म।
तो लेस देन इक्वल टू करो, तो यहां आएगा ए एन माइनस ए और यहां भी आएगा
B n minus
B n minus b.
Okay. अब ये लाल पेन वाली बात टीचर को बतानी नहीं है,
Yes sir.
Okay sir.
क्या नहीं बतानी आपको, ये एक्सप्रेशन किससे छोटा दिखाना है?
Epsilon से।
Epsilon sir.
तो ए एन ए पे कन्वर्ज करता है तो ए एन माइनस ए किससे छोटा होगा?
Epsilon sir.
Epsilon से।
ओके, ये भी किससे छोटा होगा?
एप्सिलॉन से।
Epsilon sir.
और ये तो टू एप्सिलॉन हो गया, जबकि हमें तो क्या चाहिए सिर्फ,
हाँ। एप्सिलॉन।
एक एप्सिलॉन.
अगर मैं epsilon by two plus epsilon by two ले लूं तो क्या एप्सिलॉन बन जाएगा मेरी बिटिया?
हाँ जी Sir.
Yes sir.
हम्म।
हमारा एम जो है वो पूरा हो रहा है कि इस लाल पेन से,
Yes sir.
Right.
Right? तो बस फिर ये बात।
Sir मेरी स्क्रीन को लो बैटरी सिंबल शो कर रहा है।
अच्छा लो बैटरी सिंपल, अभी तो बैटरी डाली है इन्होंने मैडम ने, ओके कोई नहीं, अभी करते हैं बेटा, अभी भी चलेगी गाड़ी हमारी। तो लाल पेन वाली बात मिटा देता हूं बेटा, ठीक है। अब देखो मुझे पता नहीं चल रहा, जो बच्चा बोल रहा है मुझे पता चल रहा है, मेरी स्पीड ज़्यादा है कम है, जो बात कर रहे हैं उनके हिसाब से चल रहा हूं मैं। बैटरी लो हो गई मैडम अभी से ही। आ रहा है समझ में आ रहा है बेटा? आराम से
Yes sir. Sir but screen गायब हो गई।
आ जाएगी बेटा, एक सेकंड बैटरी चेंज कर रहे हैं। आ गई स्क्रीन?
यस सर आ गई।
ठीक, चलो जी। तो लाल पेन वाली बात समझ में आ गई ना?
Yes sir.
ये एप्सिलॉन कैसे आएगा, लेके आते हैं। बताओ क्या गिवन है, ए एन किस पे कन्वर्ज करता है?
A पे
A पे
डेफिनेशन लिख, वी आर गिवन, उसकी डेफिनेशन लिख दे मेरे बेटा कि ए एन अगर ए पे कन्वर्ज करता है, डेफिनेशन बोल जल्दी से, if and only if for बोल each,
for each epsilon by two
epsilon by 2 greater than
हाँ there exist
greater than zero n not
n not belonging.
N one बताया था नालायकों,
हाँ sir
Yes sir, n1 belonging.
Such that mod
a n minus a is less than epsilon by two
A n minus a is less than epsilon by 2.
for all n greater than equal to
N naught.
n one n one है
n naught. अच्छा
नहीं नहीं n1, I'm sorry sir.
हाँ, तो b n converges to b if and only if, फिर से डेफिनेशन बोल बेटा, याद करा दूँगा अभी,
for each epsilon by by two zero n two for
For each epsilon by 2 greater than 0, there exists n2
such that mod
a b n minus b is less than epsilon by two for all n greater than n two.
bn minus b is less than epsilon by 2 for all n greater than equal to n.
Correct है बेटा ये, इसको मैं टू मान लूँ बेटा, और इसको क्या मान लेता हूँ थ्री।
Yes sir. Three.
Three.
अब एक बात बता, चलो टू थ्री नहीं मानते, आगे भी तो काम बाकी था इसमें, आगे काम बाकी है। ये एन वन के लिए, ये एन टू के लिए, राइट, और हमें किसके लिए चाहिए, क्या
हाँ जी एन नॉट के लिए
N naught.
क्या करूँ, क्या करूँ, लेट क्या करूँ, N not be,
Maximum of N1 and N2.
maximum N two n
तो अगर एन नॉट मैक्सिमम होगा तो मेरी बिटिया ए एन माइनस ए क्या एप्सिलॉन बाय टू से छोटा होगा, और बी एन माइनस बी भी एप्सिलॉन बाय टू से छोटा होगा, उन सब टर्म्स के लिए जो किससे बड़ी बराबर,
Max.
यस,
मतलब n naught.
N not से
ये करेक्ट है कि नहीं है ये बात
हाँ जी sir.
Yes sir. Yes, sir.
भाई? अगर ये पचासवीं टर्म पे less than epsilon by two है और ये सौवीं टर्म पे है, तो दोनों कौन से टर्म पे हैं, सौवीं पे, एक सौ एक पे, एक सौ दो पे।
Yes.
अब इसको टू मान लेते हैं, हो गया अपना काम। अब देयरफॉर इक्वेशन वन गिव्स, अब इक्वेशन वन को यहां उतार दो वापस कि mod a n minus a plus b n minus is less than equal to क्या आया था,
B A N minus A mod नहीं बी एन हाँ जी sir.
प्लस, है ना।
Yes sir.
अब फ्रॉम टू क्या रखूं बताओ, ए एन माइनस ए की जगह क्या रखूं
Epsilon by
Epsilon by 2.
और बी एन माइनस बी की जगह भी,
epsilon by
Epsilon by
for all the terms greater than equal to n naught from two ना बेटा।
yes sir.
Yes sir.
So what do we get, epsilon.
Epsilon.
Yes sir.
Therefore भाई बेटा लिखना पड़ता है मैथ्स में ना, थोड़ा सा, ऐसा मुश्किल नहीं है, इट इज ऑल न्यूमेरिकल, बस वंस यू अंडरस्टैंड, पहले लिखने की प्रैक्टिस हो जाए तो बहुत आसान लगेगा।
So can we conclude that a n plus b n converges to where? Uh, a plus b. अरे करेक्ट है क्या?
हाँ जी।
Yes sir.
देखो कितना साफ साफ है, कितना सिंपल तरीका है करने का। हर बार हर थ्योरम के लिए फर्स्ट सेमेस्टर से लेके सिक्स सेमेस्टर तक अगर ये चीज चेंज हो जाए तो बता देना मुझे। चाहे मैं क्वेश्चन कर रहा हूं, चाहे मैं थ्योरम का प्रूफ कर रहा हूं, the style will remain same. सबसे पहले टू शो, फिर एप्सिलॉन, फिर शो की डेफिनेशन, फिर जो शो करते हैं उसको क्या करते हैं,
कंसिडर करते हैं।
Consider.
Consider करके इक्वेशन वन बनाते हैं, जो चाहिए होता है वो लेके आते हैं यूजिंग डेफिनेशंस,
हम्म। हम्म।
Yes sir.
फिर उसको इस्तेमाल कर लेते हैं बेटा।
हम्म।
जो चाहिए होता है वो लाल पेन से बताता हूं मैं। लिख लो, फोटो ले लो इसकी।
Next page.
हम्म। जब भी मैंने कहा था आपके पास एक से ज्यादा सीक्वेंस आए तो एन नॉट को मैक्सिमम लेना पड़ता है।
हाँ जी sir.
Yes.
अब रुको, इसी में एक चमत्कार करते हैं तुम्हारे साथ, यहीं पे ही बोर्ड तो भरा ही हुआ है। मेरे साथ प्लीज पार्टिसिपेट करना बेटा कोमल, हर्षिता। हम लिख रहे हैं सम की जगह पे difference theorem,
Okay.
Difference theorem. तो A N plus B N इसकी जगह क्या आ जाएगा?
A N minus B N minus B.
A N minus B N. B N.
आ जाएगा ना?
हाँ जी sir.
Yes sir.
तो मेरे बेटा यहां पर भी क्या आ जाएगा, इसकी जगह पे भी
Minus.
Minus
minus और माइनस, करेक्ट है?
yes sir.
Yes sir.
अच्छा, यहां पर भी कंसिडर पे भी माइनस आएगा कि नहीं आएगा?
हाँ जी।
Yes sir.
अब इसको ऐसे लिख कि ए एन माइनस ए आ जाए और बी एन माइनस बी आ जाए। तो पहले तो ब्रैकेट खोलते हैं मेरी बिटिया। तो ब्रैकेट खोलेंगे तो ये एक्सप्रेशन कैसा होगा देख, A N minus A plus B Minus B N होगा कि नहीं होगा बता।
Minus. Yes sir. Sir minus बाहर ले लेना. B N.
रुक जा, रुक जा, अभी जल्दीबाजी नहीं, ना ना बेटा ना, रुक तो सही तू। ट्रायंगल इनइक्वालिटी लगा पहले इस पे।
बी माइनस बी एन हो जाएगा ये।
क्या ट्रायंगल इनइक्वालिटी लग गई अब?
हाँ जी।
Yes sir.
और मेरी बिटिया क्या आपको ये बात पता है कि मॉड के अंदर a minus b is same as b minus a?
Yes sir.
Yes sir.
तो क्या मैं इस स्टेटमेंट को ऐसे लिख सकता हूं, a n minus a plus
B N minus
B N minus B.
This is your equation one. और बाकी सब सेम टू सेम चलेगा क्या?
यस Sir, बाकी सेम चलेगा।
Yes sir. Sir.
<laughs> तो डिफरेंस थ्योरम में बस ये छोटा सा फर्क था कि हम ए एन माइनस ए को बी एन माइनस ए भी लिख सकते हैं मॉड में, और B N B, B minus A को ए माइनस बी भी लिख सकते हैं मॉड के अंदर।
Yes.
Rest the proof you have to do it yourself.
Okay sir.
हाँ जी बेटा, कर लोगे ना अपने आप बाकी तो?
हाँ जी सर।
Yes sir.
अच्छा जी, चलिए नेक्स्ट। हम्म,
Sir एक मिनट, लास्ट वाले स्लाइड शो कर दो।
ये ले बेटा,
Okay sir.
Okay. अ, मैं अलजेब्रा नहीं, पहले एक आसान थ्योरम देना चाहता हूँ। जो कुछ मैं पढ़ाया उसी में से ही है। अब सोचो कोई थ्योरम आई तुम्हारे पास या कोई क्वेश्चन आया, तुम्हें सॉल्व करना है, लेकिन जो तरीका मैंने बताया उसी से करना है।
हम्म। ओके।
करें कोशिश। तो ये कोशिश करने से आप अपनी एक्सरसाइज की एक थ्योरम या क्वेश्चन ऐसे ही प्रूव कर लेंगे अपने आप।
Yes.
इस थ्योरम का नाम है अल्फा थ्योरम, मैंने अपना नाम दे रखा है इसको। क्या कहती है थ्योरम ये? ये कहती है अगर एक सीक्वेंस की कन्वर्ज करता है जीरो पे और दूसरा सीक्वेंस बाउंडेड है, एक सीक्वेंस कहां कन्वर्ज कर रहा है
Zero.
Zero.
और दूसरा किस पे क्या है, दूसरा कैसा है, तो,
Bounded.
Bounded.
तो दोनों का प्रोडक्ट जीरो पे कन्वर्ज करेगा, ये प्रूव करना है।
Okay.
अरे A N B N correct है जी।
Yes.
Yes sir.
दिमाग लगाना नहीं है, जैसे मैंने बोला है उसको फॉलो करना है, दिमाग अपने आप चलेगा, लिखना शुरू करना है। आओ मेरे साथ, let's start with the proof. Proof क्या शो करना है मेरी बेटी, जल्दी से बता।
A N B N.
A N B N converges to where?
A zero.
Zero. Next line, next line बोलो, next line.
Let epsilon Epsilon.
Let epsilon
Be greater than given.
Positive be given. Okay, जो शो करना है उसकी डेफिनेशन बताओ।
There exists
and not एक नेचुरल नंबर है, हाँ,
there is number such that
such that
mod B N minus zero किससे छोटा होना चाहिए?
a n b
Epsilon.
For all n greater than equal to what? अरे यही डेफिनेशन होती है।
yes sir.
Yes sir.
क्या कंसिडर करूं?
A n b n minus zero zero
Mod A N B N minus uh, zero.
Mod A N B N, ओहो, B N
minus
mod A N B N minus zero को क्या लिख सकता हूं मैं?
Mod B.
a N B N
अब मेरी बिटिया क्या गिवन है तुम्हें बताओ, पहले बताओ।
A N zero
A n converges to
A N किस पे कर...
A N converges to zero
zero.
तो दिमाग में क्या आएगा?
A n minus 0 is less than epsilon.
तो ए एन माइनस जीरो लिख के दिखाओ इसको। तो क्या मैं पहले इसको ए एन को अलग कर लूं मेरी बिटिया और बी एन को अलग,
Yes, sir.
और क्या मैं इसको ए एन माइनस जीरो लिख सकता हूं मेरे बेटा?
yes
Yes, sir.
अब ये इक्वेशन वन है, लाल पेन चलेगा। अब ए एन माइनस जीरो किससे छोटा होगा? एप्सिलॉन से ना, और बी एन क्या है?
Yes, sir.
बाउंडेड है।
Bound.
तो तुम्हारे दिमाग में क्या बात आएगी?
K से छोटा. Constant.
It is less than और इक्वल टू के ना।
K yes sir.
Yes, sir.
तो बता क्या चेंज कर सकता हूं मैं कि एप्सिलॉन बचे सिर्फ?
Epsilon by divide by k हो जाएगा।
Epsilon by K.
Thank you मेरी बिटिया, आंसर क्या आ जाएगा?
Epsilon.
Epsilon.
तो ये लाल पेन वाली बात टीचर को बतानी नहीं है, इसको देख के पहले ही पता चल जाता है अपने को क्या क्या लाना होगा।
Yes, sir.
तो आओ ले आते हैं वो सारी बातें, क्यों टेंशन लेनी है। तो सबसे पहले बताओ क्या गिवन है अपने को।
A n converges to zero
तो अगर ए एन जीरो पे कन्वर्ज है उसकी डेफिनेशन लिखो, if and only if for
Converge
for each epsilon
Each epsilon by K.
K there exist, है ना, N not,
k n one
Yes.
क्योंकि वो बाउंडेड है ना, उसमें एन सभी नेचुरल नंबर्स के लिए ट्रू होता है वो, सच that, हाँ, mod
A n
A n minus 0 is less than epsilon by K.
less than epsilon by
for all n greater than equal to what,
N naught.
n naught
and, and sequence bn is bounded.
bounded yes
Yes, sir.
So if and only if there exists k कैसा पॉजिटिव रियल नंबर है एक, k positive such that कि मॉड bn छोटा बराबर k से होगा सभी नेचुरल नंबर्स के लिए।
Yes, sir.
तो भाई इसको टू मान लो, इसको क्या मान लो बेटा?
three
Three. Three.
देखो बेटा जो चाहिए था वो ले आए ना, जो गिवन डेफिनेशन है उससे,
हाँ जी sir.
Yes.
सारा खेल डेफिनेशन का है। फिर अपनी फिर वही बात, देयरफॉर इक्वेशन वन गिव्स, क्या कह रही थी इक्वेशन वन हमारे को, mod
Mod A N B N
is equal to mod a n minus zero and mod b n ना,
हाँ जी sir.
Yes, sir.
And from two and three,
Hmm epsilon by k और k
Mm. And K.
From two and three आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा बताओ बेटा।
yes sir.
Yes, sir.
तो ये तो कट के क्या बराबर हो गया बेटा,
Epsilon
Epsilon.
तो हो गया हमारा काम। तो a n b n minus zero किससे छोटा हो गया, for all
epsilon
Epsilon.
n greater than equal to n naught. तो ए एन बी एन किस पे कन्वर्ज करेगा?
Zero.
तो याद रखो कभी भी कोई एक सीक्वेंस जीरो पे कन्वर्ज कर रहा है और दूसरा बाउंडेड है तो दोनों का प्रोडक्ट कहां कन्वर्ज करेगा?
zero पे
जीरो पे।
ज़ीरो पे यस सर।
मतलब ये याद भी रखनी है बात।
ओके।
ठीक है, जैसे सुनो, चलो सुनो, उदाहरण देखो, इस पे, इस पे उदाहरण ले लो पहले एक बार, एक मिनट, जब पढ़ रहे हैं तो उदाहरण भी पढ़ लेते हैं। Minus one to the power n into one by n को शो करना है कि ये जीरो पे कन्वर्ज करता है, show that.
Okay.
Okay, तो क्या शो करना, बच्चों वाला खेलता है तो ए एन ले लिया वन बाय एन और बी एन ले लिया minus one to the power one by n, n n, है ना।
Yes. Yes.
अब आप limit n tends to infinity करो ए एन पे, कहाँ कन्वर्ज कर रहा है बताओ?
Zero.
Zero पे।
Thank you. और बी एन की जो सारी वैल्यूज हैं वो one minus one minus one one minus one one, तो ये सीक्वेंस बाउंडेड है कि नहीं बताओ?
यस।
Yes sir.
तो sequence B N is,
bounded.
Bounded.
So by alpha theorem या by this, by above theorem, by above theorem minus one to the power n into one by n कहाँ कन्वर्ज करेगा?
ज़ीरो पे।
Zero पे।
धन्यवाद, धन्यवाद बेटा, ये यूज होगा बहुत ज्यादा आपका।
हम्म।
चलो यार, तुम लिखते थे तो मुझे थोड़ा आराम मिल जाता, ये तो रेल बनी पड़ी मेरी।
लिख लो।
<laughs>
टाइम।
हाँ लिख लो, कोई नहीं। वैसे समझ मज़ा आ रहा है नहीं आ रहा बच्चों?
Yes sir.
Yes sir.
वैसे इस बोर्ड पे माहौल रंगीन सा रहता है ना।
Next page.
जैसे फोटो खींच ली उसने, एक मिनट में लिख लेना, फोटो ले लिया आपने? ले ले, फोटो भी ले ले। तो एक छोटा सा काम दूँ, प्रोडक्ट थ्योरम करने को देता हूँ छोटी सी, एक बार ट्राई करो प्रोडक्ट थ्योरम कि अगर सीक्वेंस ए एन ए पे करेगा और बी एन अगर बी पे कन्वर्ज करेगा तो पहले अपने आप लिखने की कोशिश करो, नहीं होगा मैं तो हूँ ही। ए एन बी एन कहाँ कन्वर्ज करेगा?
A B.
A B.
इसको प्रोडक्ट थ्योरम बोलते हैं। पहले कोशिश करो खुद से सारे बच्चे। लिखो लिखो।
कम से कम प्योर तो था सर। किया हुआ नहीं हुआ बच्चों?
हुआ सर फिनिश हो गया।
मैं कंसिडर से शुरू करूँ,
हाँ कंसिडर से शुरू करते हैं एक बार।
है ना?
हाँ Consider से शुरू।
Yes sir. Yes.
आ जाओ, मैं कंसिडर से शुरू करता हूँ। ओके, कंसिडर, बाकी इससे पहले की पिक्चर खुद बना लेना भाई।
हम्म।
A N B N minus A B, इसको ऐसे सॉल्व करो कि क्या आ जाए,
yes.
A n minus A B n minus
और तो देखो हो गया सॉल्व। कोई भी एक सीक्वेंस ले लो और दूसरे की लिमिट, कोई भी एक सीक्वेंस और दूसरे की लिमिट ऐड सब्ट्रैक्ट करो उनका प्रोडक्ट। कोई भी एक सीक्वेंस और दूसरे की लिमिट, जैसे सीक्वेंस ए एन तो लिमिट बी, अगर सीक्वेंस बी एन लेता तो लिमिट ए।
ए हो जाती है।
एक सीक्वेंस और दूसरे की लिमिट का प्रोडक्ट ऐड सब्ट्रैक्ट करो। बताओ ए एन कॉमन लो क्या आया अंदर,
B N minus minus B
B n minus
B common लो क्या आया,
A N minus
A n minus A.
Triangle inequality लगाओ,
A N B N minus
Two.
हाँ बोलो बेटा।
plus B A N minus yes sir.
अरे यही आएगा बेटा,
Yes.
इसको और मॉड को सिंप्लीफाई करो, करेक्ट है?
हाँ जी सर।
इसको इक्वेशन 1 बना लें, लाल पेन ले आए अपना,
Yes, sir.
लाल
आ जाओ। बताओ ए एन किस पे कन्वर्ज करता है?
ए पे
तो मॉड एन की जगह कांस्टेंट कैसे लाओगे?
A पे।
Every convergent sequence is,
Bounded.
Bounded
तो मॉड ए एन किससे छोटा बराबर होगा?
K.
के से।
धन्यवाद। क्या बाउंडेड की कहानी बोल के के ले आ सकते हैं?
Yes
Yes, sir.
Okay, B N B पे कन्वर्ज करता है तो बी एन माइनस बी किससे छोटा होगा? एप्सिलॉन अपॉन,
के
Upon K.
अच्छा के लगा दो, चलो कोई नहीं। मॉड बी, यहां पर भी एप्सिलॉन अपॉन,
के
अच्छा के,
K.
नहीं सॉरी
अरे यही आएगा ना,
हाँ जी sir.
Yes.
तो ये तो टू एप्सिलॉन हो जाएगा कट के, तो क्यों ना टू के टू के कर लेते हैं,
Yes, sir.
Okay
तो क्या बचता देखो epsilon by two plus
silent
which is,
Silent by
silent
अरे बात बन गई थी कि नहीं बन गई थी?
Yes, sir.
yes sir.
<laughs> तो इसकी जगह के कैसे आएगा, क्या बोल के कि every convergent sequence is,
Bounded.
Bounded.
और ये तो कन्वर्ज करता ही है, ये भी कन्वर्ज करता है, और ये कांस्टेंट है ही, लिमिट तो कांस्टेंट होती है।
Yes sir.
Yes, sir.
कर लोगे या कराऊं?
हो जाएगा।
करा देता हूं। लाल पेन वाली बात मिटा दूं?
हाँ जी।
Yes.
हम्म, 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 हम्म। जो जो चाहिए मुझे दिमाग में बैठे गई है मेरे बात, तो क्यों ना शुरू करें अपना खेल। तो सबसे पहले every convergent sequence is bounded, therefore there exists k, a positive real number, such that mod an is less than equal to k for all n belongs to natural number. आ सकता है कि नहीं बताओ?
हाँ जी।
And an किस पे भी कन्वर्ज करता है?
Yes, sir.
A पे, if and only if for each क्या?
Silent by two K
Epsilon by 2 K.
अच्छा,
Yes, sir.
two mod B sorry two mod B.
there exist n1 belongs to natural number
Yes sir.
such that mod an minus a is less than epsilon upon 2 mod b for all n greater than equal to 1. Correct है बच्चों?
Yes sir.
ऐसे bn के भी लिख, लिख दोगे, सेम कहानी, एप्सिलॉन बाय टू के आ जाएगा यहाँ पर, यहाँ एन टू आ जाएगा, बाकी सारा सेम लिख लोगे। तो N not को कैसा लोगे बताओ अब नेक्स्ट पेज पे, एन not को
Yes, sir.
Maximum N one N two
Yes, maximum of n one and, तो इसका मतलब आप ये लिखना चाह रहे हो कि sir a n minus a, b n minus b सब लेस देन है epsilon upon two mod b, epsilon upon two k, और मॉड ए एन भी less than equal to k है for all the terms greater than equal to what?
N two और two N not.
N naught.
So therefore equation 1 gives, अब तो कर लोगे यार,
हाँ
Yes sir.
तो थोड़ा सा अटके, मैं चाहता था आप अटकें, समझें, सोचें कैसे करेंगे, ताकि वो ट्रिक जो मैं बताऊं वो याद रह जाए कि दोबारा गलती ना हो आपसे।
हम्म
मैडम नेक्स्ट क्लास है,
साढ़े सिक्स थर्टी है।
हम्म, हो गया,
हम्म
कर लेना घर पे ढंग से इसको।
हाँ जी सर।
चलो इतना तो करो आज, नोट्स बना लेना बेटा ढंग से, वैसे तो मैं नोट्स दूंगा आपको, पर फिर भी बना लेना अपने।
Yes sir.
Hope you enjoyed the class, please.